नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत दे दोसों आप शबी को बता दे कि आज की इस वीडियो में हम आपको आपके जिवनकाल की बहुत बड़ी शचाईशे रूबरू कराने वाले हैं जिया दोस्तों यो कहें तो आपके जुनकाल की हम चिंताएं आज के वीडियो में खत्म करने वाले हैं जो भी परिशानिया हैं दोस्तों वह यश में इस वीडियो को देखने के बाद आपका खत्म होना निसी थे बसरती दोस्तों आप शबीशे बस यही निवेतन रहेगा कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंधर तक आप ध्यान से देखेगा और ध्यान हमारी बातों को शमझेगा अपने जुनकाल में हमारे बातों को उतार देगा दोस्तों आपको जो फाइदा होगा आप यह बात कहेंगे कि हमारा तो जीवन ही धन्य हो गया दोस्तों आप में किशी के शाथ कभी भी भेदभावाला वहवार नहीं रखा है आपने जुनकाल में एश्व वहवार कभी रखा ही नहीं है या रखने की सोची ही नहीं है जो कि अगले आदमे को लगे कि इनमें भेदभाव है जैंदोस्तों आपने जो भी किया है जिसके लिए भी किया ह जिनके लिए भी किया है दोसों आपने बिल्कुल ही शच्चे दिल से उसे किया है सिद्धत के शाथ क्या है ताकि कोई आपको कहने शक्ता कि इन में इन बातों में खोट है जैंदोसों और जब भी आपकी शुकली कोई कारी करते ही भले हुआ उसके हित के लिए हो कभी भी अलत अर्थ निकाल देते हैं आपको भला बुरा कह देते हैं आपकी आपको शमयते ही नहीं है आपकी भावनों को ठेज पहुशाते हैं कभी आपकी भावनों का कदर वो लोग नहीं करते हैं जैंदोसों इसके साथी हम आप शिपी को बताया दें कि आपका जो सभाव होता ह बहुत ही शांत सोबाप के आप इंशान होते हैं प्रन्तु अगर आपको एक बार गुष्ण आ जाए तो दोसमों फिर आपको शमालना भी मुस्किल हो जाता है आपके क्रोध को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता यदि आप क्रोधित हो जाए यदि आप आविश्माज जाए तो आपका मन करेगा जिस चीज को आप पशंद करते हैं आप वही चीज करेंगे इसमें दुसरे की दखल अंदाजी आप बिल्कुल भी पशंद नहीं करते आप अपने जुन काल में अपने कारियों को अपने हिशाब से करना पशंद करते हैं कोई दवाब डाले कोई प्रेशर टाले यह चीज आपको बिलकुल भी पसंद नहीं होता और इशी के शाहते हैं हम आप शीबी को बता दे कि आपके अंदर बहुत शारे खाश गुन होते ही और कुछ नकार्टों भी गुन होते ही वो दोस्तों। को उसका पता भी नहीं होता आप खुत नहीं जानते हैं कि आपके अनदर इतनी इशारी अच्छी खूबयां है इतनी इशारी अच्छे विन है उस्धा बातों का पता पको नहीं चल पता जैसा कि प्रिल खुल कर आपकी शेक पर भरोशा करते हैं और इस परकार प्रशन होते हैं तो सब कुछ उनको लुटा देते हैं लेकिन जब आपको जरुद पढ़ता है तो वही लोग जिनके लिए आपने अपने जुनकाल में सब कुछ किया है कुछ जल्दन उपर विश्वास किया है शब कुछ उन पर लूटा दिया है नेचावर कर दिया है और दोस्वों वही लोग आपसे जो है मूँ फिर लेते हैं मूँ पर तो नहीं लेकिन पीट पीछे आपकी बुरायां करते हैं आपकी निंदा भी करते हैं शादी दोस्वों हम आपको यह बात बता दे कि आप दोस्वों आपको तकलिफ तब होती है जब जिसके लिए आपने शब कुछ किया है जान से जदा उस पर भरोशा किया है और वही लोग आपके कारियों में रुकावट बन रहे हैं वही लोग आपको नुक्षान पहुचा रहे हैं तो दोस्वों आपको बुरा लगता है कि में जो वेक्ति मेरे शाथ ताजिस के लिए हमने सब कुछ किया और उसी ने आज हमको धुखा दिया है तो यह समय में आपको दुख होता है और आपकी भावनाओं को यह में ठेश पहुंचती है लेकिन दोस्तों हम आप शुब को यह बात बता दे कि आपने अपने जुनकाल म किया है और आभी भी करते आ रहे हैं आप शुब को बता दें कि आपकी जुनकाल में हमेशा परिश्योंगा चलती रहते हैं चाहे वा मांसिक परिश्यों हो घर की चिंताएं हो या फिर भूश की चिंताएं भूश को लेकर आप बहुत ज्यादा सोचते हैं तो इतने शारी इतना सारा चिंता इतने सारे शमयश्याएं होने के बावसुत भी आप कभी भी पीछे नहीं हड़ते आप लगातार शमयश्याओं का डट कर सामना करते हैं सहांच के साथ अपने कारियों में लगे रहते हैं और दोसों इन्हीं की बदोनत आप निजुलकाल में हमेशा शफलत को चूते हैं और आगे बढ़ती रहते हैं ज्यादोसों इन्हीं शमाल में भी आपका शमान बढ़ता है आपकी व्यक्तितु का पहचान आपकी शंगर्स होता है ज्यादोसों कोई भी अश्याकारे नहीं है जिनमें आपको शंगर्स ना करना पड़ा हो ज्यादोसों आपकी जुनकाल में आपको हर कारियों में श्रंखर्श करना पड़ता है तब ही जाकर आपको शुपलता मिलती है तो आप देखे होंगे कि आपके बगल की कोई इंशान कोई आदमी अशा होगा जिनें बहुत चारे चीज़ें असाने से मिल जाती है लेकिन दोस्तों आपको वे शब टॉस्तों आप में कमेंट करके जरू बताएगा अपने राय हमें कमेंट करके जरू बताएगा एक दोस्तों आप शपने कंव सचुंगे के लिए हम ओर भी मेर्न कर रहे हैं तो दोस्थों आप शपिकर बिदा दें कि अब आपका वक्त आ गया है आपका किश्मत बदलने वाला है पर दोस्थोंं अब आपका भाग शात्य आश्मान पर जाने वाले यानि कि दोस्तों जुनकाल में जो भी परिश्यानियां है वह धीरे-धीरे खत्म होने वाली है इस महिने के अंत तक आपको अपने जुनकाल में बहुत बड़ी खुशकवरी मिलने वाली है जो कि दोस्तों आप शुब के जुनकाल को बदल देंगे तो दोस्तों इस महिने में गरहों की जो गोजर है आपके लिए शुब दिखाई दे रहे हैं और दोसों इनमें आपको कुछ विसेश बातों का ध्यान रखना होगा जो कि दोस्तों आपके लाप के कारियों में रुकावतें पेदार नहीं होने देंगे दोसों अपने उपर वालों को देखा तो लगता है कि कुछ भी नहीं है हमारे पाश अपने शे नेचे वालों को देखा तो लगता है कि बहुत कुछ है मेरे पाश जिन्दगी में जो मिला है उससे कभी भी नहों हो उदाश क्योंकि भगवान ने हमारे लिए वही चुना है ज दें जय श्री किष्णा राधिरादे दोस्तों बात करते हैं तरक्की के नए रास्ते खुलने में भागया आपका शयू कराएं प्रसितियानुकूल है इसका भरपूर सद्रीयों प्योग करें दोस्तों अचाना की किसी फिरी मित्रिय से मुलाकात आपको खुसी देगी और दो वजह किसी के साथ मदब्य होने की आशंका भी लग रही है दोस्तों याश्रों में अपनी मनोविर्ती को शकार्तमक बनाकर रखने की आफशकता होगी दोस्तों विद्यार्थियों को अपनी पोजेक्ट में पृफलता के कारण उनके आत्मबल में भी कमी आशकती है इसे दोस शेट कोई महत्पुर निरले लेते शमय आप गलतियां कर शकते हैं जिसका सर आपको नीजी भईष में नजरायेगा दोस्तों बड़े कोई पैत्रिक श्रमंदी ममला चल रहा है तो दोस्तों यश्र में बहुत ही अच्छा और असानिस उन्हें आप हल कर सकते हैं इसको प्रांदी दोस्तों यश्र में माता पिदा या फिर किसी भी वरिष्ट व्यक्ति के अत्मस्रमान को ठेश नो पहुचाएं आप जो यश्र मे ही विश्वास रखें यह आपके लिए वहांगे दोस्तों आपका शमाजी कारे में विशेश सयोग भी रहेगा आपके दोरा लिए निरले या पिर दिये गए दान पूर्णी के वज़ाशे आपको मार्शिक समधान भी प्राप्त होगा इसको प्रांदी यश्र में आपके होंगे किसी समाजिक समस्ता के शाथ शहर्निय काम करने शे आपको क्या जा सकता है तो से और के लिए यह नहींदिंदी कोई विश्रां ना बना कर वरतमान के कारियों पर अपना ध्यांत के दिर लगे आपको वह श्री शफलता प्रापत होगी शाठी दोस्तों कभी-कभी ग सब्सक्राइब हो सकते हैं जिसकी वज़र से आपकी कारिक्षमता भी प्रवाइद होंगी दोस्तों महत्पुन वस्तु को रखकर भूलने या फिर खो जाने के वज़र से तराव रहेगा परंतु चिंता ना करें वस्तु आपको घर में दोस्तों एक और को ची वं आपके प्राप्ति होंगी या फैस से कम सम्स्राइब इसा इस बढ़ पिसारा novory की ब्लाप्तो सकते हैं जिसके दोवारह आपको खुशियों की प्राप्ति वहोंगी युआ गर के रख रखाव अत्वा बदलाव शमंदी भी योजनाई बनेंगी इसको परांदे दोस्तों यह घर में बहुत अधिक अनुशासन बनाकर रखना पारवरिक लोगों के लिए मुझकलें खड़ी कर सकता है अपने शवाव में शमय के अनुशार परवर्तान लाना आपके ल प्हेनत लेने के और शकता होंगी दोस्तों में आपको यह घर सकते हैं जिसके दुवरा आपके जोन में कोई नई दिशा भी आपको प्राप दोशकती है इसको आपकी के लिकर बात करें तो दोस्तों यह मार्कर्टिंग मेडिया से समय्द्व कारीयों में अधिक्स ध्यान यह श्मय अगर कुछ नया करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों उशे उससे सम्दित वजणाय बनाने की और किर्यानवित करने का उश्यत समय होगा दोस्तों यह शमय और अस्थान परवृतन की शाभावना भी बन रही है। इसको बराएं दोस्तों यह शमय आपकी लव लाइप के लिकर बात करें तो दोस्तों पारिवारी की वाताऊरण खुशनमा रहेगा। युवाओं की अपनी दोस्ती में युगों की वज़शे दुरियां अशक्ति है इसी दोस्तों यश्में अपने वाइवार को आप समय उद्मारा कर रखें यह आपके दोस्ती के लिए और आपके लव लाइप के लिए बैतर होंगे इसको प्राव यश्में आपके हेल्थ के करना चाहिए दोस्तों इस महिने में आप हमेशा लक्षमे की इरपा बनाई रखने के लिए घर की अन्मारी में या पिर तीजोरी में हल्दी की एक गांट जरू रखेंगा तो दोस्तों और एश्यादिक जानकारे के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइ शुब रहे